हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम सलवार ki stitching करेंगे। इसके लिए हमने ये सलवार को पहले से कट करके रखा हुआ है। अब हम यहाँ पे पार्ट से दोनों कलियों को अटैच करेंगे। ऐसे ऊपर से नीचे की तरफ हम इसमें सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए, सीधे से सीधा को मिलाते हुए हम इसमें सिलाई लगाएंगे। ये हमने इसमें सिलाई लगा ली है। ऐसे ही हमने दूसरे को भी तैयार कर लिया है। अब हम यहाँ पे इसके दोनों आसनों को जोड़ लेंगे। इसके लिए हम सीधे कपड़े को सीधे के ऊपर रखते हुए ऐसे सिलाई लगाएंगे। ये कपड़ा हमारा सीधा है, इसके ऊपर हमने सीधे को रख लिया है। अब हम यहाँ पर आधा आधा इंच पर निशान लगा लेंगे और उसी के हिसाब से इसमें हम सिलाई लगाएंगे। ये देखिए, हमने निशान लगा लिया है। अब हम यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे। हमने यहाँ पर सिलाई लगा ली है। अब हम इसे खोलेंगे। अब यहाँ पर हम एक एक प्लेट दे देंगे। प्लेट का फेस हम क्रॉच एरिया की साइड को करेंगे। ये ऐसे इसका फेस करते हुए हम इस पर सिलाई लगा लेंगे। ये हमारा बैक पार्ट होगा। यहाँ पर हम सिलाई लगाएंगे। ये देखिए, हमने यहाँ पर सिलाई लगा ली है। अब हम यहाँ पर इसकी बेल्ट तैयार करेंगे। इसके लिए हम ये बेल्ट में छोटे-छोटे जो हमारे पीस थे उनको जोड़ लेंगे। ये हमने इनको जोड़ लिया है। अब हम यहाँ पर आधा इंच पर सिलाई लगाएंगे, फिर एक इंच का गैप छोड़ते हुए पूरे में सिलाई लगा लेंगे। यहाँ पर एक इंच का गैप हम इसमें जो इलास्टिक या नाड़े के लिए छोड़ेंगे। अब यहाँ पर इसे पक्का करते हुए हम इसमें सिलाई लगाएंगे। और ये एक इंच हमने बेल्ट या नाड़े के लिए छोड़ लिया है। अब हम इसमें, ये देखिए, हमने इस पर सिलाई लगा ली है। अब इसको खोलेंगे और इसको हम ऐसे सीधा कर लेंगे। अब हम यहाँ पे आधा इंच अंदर की तरफ मोड़ते हुए इस पे सिलाई लगाएंगे। ये सिलाई हम बहुत ही फिनिशिंग के साथ लगाएंगे। ये हमने इसमें सिलाई लगा ली है। अब हम यहाँ पर इसे आधा इंच अंदर की तरफ मोड़ते हुए ऐसे, फिर एक इंच ऐसे मोड़ते हुए इसको तैयार करेंगे। यहाँ पर हम अपना इलास्टिक या नाड़ा डालेंगे। अब इसके, इससे ऐसे ही इसमें पूरे में सिलाई लगा लेंगे। ये हमने इसमें सिलाई लगा ली है। अब हम यहाँ पर इसका सेंटर निकालेंगे। जहाँ पर हमने इलास्टिक डालने के लिए सिलाई की थी वहाँ से हम इसको पकड़ते हुए ऐसे इसके सेंटर पर निशान लगाएंगे।
ये देखिए, यहाँ पर से हम अब बैक पार्ट को ज्वाइन करेंगे। बैक पार्ट में हमने जहाँ प्लेट लगाई हुई थी वहाँ पर से हम इसको जोड़ना शुरू करेंगे और ये ऐसे इतने में हम ये सिलाई लगा लेंगे। ये इतना हमने बैक पार्ट के लिए सिल लिया है। अब हम यहाँ पर से इसमें प्लेट तैयार करेंगे। ये हमारा फ्रंट पार्ट होगा जिसमें हमारी ये सारी प्लेटें अटैच हो जाएंगी। ये देखिए, हम प्लेटों का फेस क्रॉच एरिया की साइड को करते हुए सिलाई लगाएंगे। इधर से हम जो प्लेट लगाएंगे उनका फेस इधर की तरफ होगा और इधर से जो हम प्लेट तैयार करेंगे इनका फेस क्रॉच एरिया की साइड को होगा। दोनों साइड से हम क्रॉच एरिया की साइड को ही प्लेटों का फेस करेंगे। ये देखिए, हमने ये सिलाई लगा ली है। हमने प्लेटों का फेस क्रॉच एरिया की साइड को ही किया है। अब हम यहाँ पर नीचे से इसमें पौचे तैयार करेंगे। इसके लिए हमने ये दो इंच का बुकरम कट कर लिया है। हम यहाँ पर हमारे पास सलवार का कपड़ा कम था तो हमने ये दूसरा कपड़ा लिया है। और अब हम यहाँ पर पट्टी के ऊपर बुकरम को रखते हुए इस पे सिलाई लगाएंगे। ये हमने पट्टी को रख लिया है। इसके ऊपर हम नीचे से आधा इंच छोड़ते हुए ऊपर से सारा कपड़ा इस पर सिलाई लगा लेंगे। ऐसे ही हम दूसरे में भी तैयार कर लेंगे। जब तक मैं ये तैयार करती हूँ तब तक आप अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ अपने कमेंट भी दें। अब हम यहाँ पर सीधे कपड़े के ऊपर ऐसे पट्टी को रखते हुए ये देखिए आधा इंच जो हमने कपड़ा छोड़ा था इसके ऊपर सिलाई कर लेंगे। यह हमने इस पर सिलाई कर ली है। अब हम इसे पीछे की तरफ पलट देंगे। अब यहाँ पर हमने जो दूसरा कपड़ा लिया हुआ था वो हमें नहीं दिखेगा। ये हमने पीछे की साइड को पलट दिया है। तो हम यहाँ पर कोई सा भी कपड़ा ले लें, इससे कोई दिक्कत नहीं होगी। अब हम इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे, एक नीचे से सिलाई लगाएंगे और एक ऊपर से। ये देखिए हमने इसमें सिलाई लगा ली है। अब आप यहाँ पर कोई सा भी डिज़ाइन बना के तैयार कर सकते हैं। आप चाहो तो ऐसे ही भी सिलाई लगा सकते हैं, नहीं तो चौक से भी आप बना के इसको तैयार कर सकते हैं।
इस पर आप कोई सा भी डिज़ाइन तैयार कर सकते हैं। ऐसे ही मैं दूसरे पोचे को भी तैयार कर लूँगी। अब हम यहाँ पर फिटिंग की सिलाई लगाएंगे। इसके लिए हम यहाँ से दोनों को मिलाते हुए यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। ये सिलाई हम नीचे से इसको ऐसे पकड़ते हुए ही सिलाई लगाएंगे और यहाँ पर क्रॉच एरिया को आपस में मिलाते हुए सिलाई लगा लेंगे। ये हमने इस पे सिलाई लगा ली है। देखिए हमारा सलवार बनके तैयार हो गया है। बहुत ही आसानी से हमने ये तैयार कर लिया है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.